Hello friends, welcome back to my channel master crafter. Friends, आज के वीडियो में हम एक जैकेट बनाएंगे जो हम नेट की बना रहे हैं और ये जैकेट हम किसी भी स्लीवलेस ड्रेस पर पहन सकते हैं। ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है और आजकल ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड भी कर रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। इसके लिए ये मैंने डेढ़ मीटर फैब्रिक लिया है, ये नेट का फैब्रिक है। तो सबसे पहले हम फैब्रिक को ओपन कर लेते हैं और इसको हम फोर फोल्ड कर लेंगे। ये मैंने दो पीस में ये फैब्रिक कट कर लिया है और अब हम इसकी लंबाई चौड़ाई देख लेते हैं। इसको अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे क्योंकि नेट का फैब्रिक है। और इसके बाद इसकी लंबाई देख लेते हैं। तो इसकी लंबाई मैंने 25 इंच ली है और इसकी चौड़ाई मैंने 12 इंच ली है। ये जैकेट मैं 36 साइज़ का बना रही हूँ और इसका शोल्डर 7 इंच पर रहेगा। यह इसका आर्म होल भी रहेगा। अब इसकी चेस्ट देख लेते हैं। तो 36 साइज़ का जो फोर पार्ट है वो 9 इंच पर आएगा और 2 इंच हम एक्स्ट्रा ले लेंगे मार्जिन के लिए। इसमें ज़्यादा मार्जिन हम नहीं लेते हैं। लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और अब हम आर्म होल को शेप दे देंगे। फ्रंट का शेप भी दे देंगे। इसके बाद हम इसका नेक देखते हैं। तो इसका नेक मैं 3 इंच पर ले रही हूँ। हाफ इंच शोल्डर डाउन रखेंगे। इसके बाद हम कमर का निशान लगाएंगे। तो ये मैंने ऊपर से 14 इंच पर लिया है और यहाँ से इसको 8 इंच पर लेंगे, मार्जिन दे देंगे। नीचे हम इसको फुल ले रहे हैं जितना हमारा फैब्रिक है। मार्जिन का निशान लगा लेते हैं। इसके बाद नेक ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले हम बैक नेक देख रहे हैं जो मैं 1 इंच पर ले रही हूँ।
इसको एक राउंड शेप दे देंगे। ये बैक नेक है। तो फ्रंट नेक के लिए ये मैंने सिक्स इंच पर मार्क किया और एक बॉक्स बना लेते हैं। अब यहाँ से हमें इसको इस तरीके से शेप देना है नीचे तक। तो इसकी लेंथ देख लेते हैं। तो इसको मैं साढ़े दस इंच पर ले रही हूँ और यहाँ से इसकी चौड़ाई देंगे फोर इंच पर। यहाँ से इसको हम तीनों पॉइंटों को मिला देंगे। इस तरीके से एक कर्व शेप देंगे। ये हमारा फ्रंट का नेक रहेगा। इसको थोड़ा सा कम कर लेते हैं इस तरीके से। और अब हम नीचे भी राउंड शेप देंगे। तो नीचे से इसको मैंने फोर इंच तक लिया है और यहाँ से हम इसको एक कर्व शेप दे देंगे। इसको हमें गोलाई देनी है। इस तरीके से इसको हल्का सा राउंड शेप दे देंगे। और अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। यहाँ से ये मैंने थ्री इंच तक लिया है। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम बैक पार्ट कट करेंगे। तो कट करते टाइम हमें ये ध्यान देना है कि नीचे हमें बैक पार्ट को कट नहीं करना है। ये जो राउंड शेप है ये सिर्फ आगे आएगा फ्रंट पार्ट पर। तो इस तरीके से हम पहले बैक की कटिंग करेंगे और अब हम ये जो बैक पीस है इसको निकाल देंगे और अब हम फ्रंट की कटिंग कर लेते हैं।
यहाँ से भी इसको कट कर लेंगे। फ्रंट पार्ट को हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। इसको ओपन कर लेते हैं। इस तरीके से ये हमारा फ्रंट पार्ट आएगा। यहाँ पर हम पाइपिंग लगाएंगे और ये हमारा बैक पार्ट रहेगा। तो अब हम sleeves की कटिंग कर लेते हैं। ये मैंने टू पीस में फैब्रिक लिया और इस तरीके से इसको फोल्ड कर दिया तो ये फोर फोल्ड हो जाएगा। तो ये फोल्ड होने के बाद इसकी चौड़ाई मैंने साढ़े आठ इंच ली है और इसकी लंबाई अठारह इंच ली है। अब हम इसको ड्रॉ कर लेते हैं। तो ऊपर से मैंने इसको थ्री इंच पर लिया है और यहाँ से भी इसको थ्री इंच पर लिया है, जिसका कैप रहेगा। यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। अब हम ऊपर से आर्म होल का शेप देंगे सेवन इंच पर और बाकी ये हमारा मार्जिन रहेगा। यहाँ पे हम एक कर्व शेप देंगे। नीचे मैं इसको फाइव इंच पर ले रही हूँ और टू इंच का इसमें मार्जिन रहेगा। इसको मिला देते हैं। अब इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारी जैकेट की कटिंग हो चुकी है। तो अब हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। इस तरीके से फैब्रिक को खोल लेंगे। ये हमारा बैक पार्ट है। तो बैक पार्ट को हम सीधा रखेंगे और उसके ऊपर इन दोनों पार्टों को उल्टा रखेंगे और शोल्डर से हम इसको ज्वाइन कर लेंगे। तो शोल्डर पे हमें सिलाई लगानी है। ये मैंने शोल्डर पर सिलाई लगा दी है। इसको ओपन कर लेते हैं। इसके बाद हम sleeves को ज्वाइन कर लेंगे। ये हमारी sleeves हैं, इसको भी हम ज्वाइन कर लेंगे।
तो यहाँ पर मैंने sleeves भी अटैच कर दी हैं। तो यहाँ पर हम पाइपिंग लगाएंगे फ्रंट पार्ट पर और इसको हमें ऊपर से नीचे तक पूरा लगाना है और sleeves पर भी हम इसको लगा लेंगे। तो पाइपिंग हम डिफरेंट कलर की लगा रहे हैं। यहाँ पर मैंने ब्लैक फैब्रिक लिया है, इसको हम ऑरेंज शेप में कट करेंगे। तो ये मैंने पट्टियाँ कट कर ली हैं इस तरीके से और इन सारी पट्टियों को हम जॉइंट कर लेंगे। ये ऑरेंज शेप में है, इस तरीके से इसको जॉइंट करेंगे। और ये मैंने सीधी पट्टियाँ कट की हैं, ये हम sleeves पर लगाएंगे। तो इसको हम इस तरीके से लगाएंगे, स्लीव को सीधा रखेंगे और इसके ऊपर इस पट्टी को रखेंगे और किनारे से सिलाई लगा देंगे और इसके बाद इसको पलट लेंगे और इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे, जिस तरह हम पाइपिंग करते हैं। तो इस पट्टी को हल्का सा हमें आगे की तरफ निकालना है। ये मैंने दोनों sleeves पर इसको अटैच कर दिया है और अब इसको अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे। मार्जिन को अंदर की तरफ रखेंगे इस तरीके से और इसके ऊपर इस पट्टी को फोल्ड कर देंगे और इस पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो इस तरीके से ये आएगी। तो इसको मैं रेडी कर लेती हूँ। और अब हम इस तरीके से फ्रंट पर भी लगाएंगे और बैक पर भी हमें इसको लगाना है। बैक पर हम सीधी पट्टी लगाएंगे। ये हमारी और एक पट्टी है, इसको हम फ्रंट पर लगाएंगे। तो इसको लगाते टाइम हमें इस पट्टी को कट नहीं करना है। एक कॉर्नर से हम सीधा इसको लगाते जाएंगे दूसरे कॉर्नर तक। ये मैंने इस पट्टी को लगा दिया है और sleeves पर भी इसको डबल फोल्ड कर दिया है। और अब हम जैकेट में फिटिंग लगाएंगे। तो जैकेट को मैंने पलट लिया है। और यहाँ पर हम डोरी लगा लेंगे बांधने के लिए, या आप हुक भी लगा सकते हैं।
तो ये हमारी जैकेट का फाइनल लुक है।
तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल master crafter को। साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए जिससे आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।